नमस्कार, आप देख रहे हैं अपना उत्तराखंड। मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। नजर डालते हैं उत्तराखंड की खबरों पर। उत्तराखंड के चार दिवसीय दौरे से लौटे बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष JPNadda कोरोना संक्रमित हो गए। ये सूचना उन्होंने अपने ट्विटर पर साझा की है। साथ ही पिछले कुछ दिनों में उनके संपर्क में आए लोगों को आइसोलेट होने और कोविड जांच कराने की सलाह भी दी है। उनकी कोरोना जांच पॉजिटिव आने के बाद से उत्तराखंड बीजेपी के उन नेताओं में टेंशन है जो उनके संपर्क में आए थे। किसान बिल के विरोध में गौला पार के कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने एसडीएम कार्यालय हल्द्वानी में धरना प्रदर्शन कर अपना ज्ञापन सौंपा। कांग्रेस कार्यकर्ताओं का आरोप है कि किसानों की आवाज को दबाने का प्रयास किया जा रहा है और सरकार किसानों की समस्या को देखते हुए कोई भी सार्थक कदम नहीं उठा रही है। केंद्र की मोदी सरकार किसानों को कुचलने का प्रयास कर रही है, जबकि पिछले 19 दिनों से किसान आंदोलन चल रहा है, लेकिन सरकार और किसानों के बीच हर दौर की वार्ता विफल होती जा रही है। लिहाजा सरकार को इस तरह कोई भी सार्थक कदम उठाने की जरूरत है और अगर सरकार ने कोई सार्थक कदम नहीं उठाया तो कांग्रेस किसानों के समर्थन के लिए किसी भी हद तक जा सकती है। धर्मनगरी हरिद्वार में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। ठंड में सबसे ज्यादा परेशानी गरीब और असहाय लोगों को उठानी पड़ रही है। गरीब लोगों को ठंड से बचाने के लिए श्री पंचायती अखाड़ा बड़ा उदासीन कनखल में निशुल्क कंबल वितरण का कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में बड़ी संख्या में पहुंचे गरीब और जरूरतमंद लोगों को कंबल बांटे गए। हरिद्वार में श्रद्धालु सोमवती अमावस्या पर बिना किसी रोक टोक के गंगा स्नान करते हुए लोग नजर आए। हरिद्वार के गंगा घाटों पर कम भीड़ दिखाई दी। प्रशासन ने सोमवती अमावस्या के स्नान को लेकर लिखित आदेश भी जारी किया है। कोविड 19 के खतरे को देखते हुए श्रद्धालुओं को मास्क और शारीरिक दूरी के मानक का पालन करना होगा। प्रशासन ने मेला क्षेत्र को 10 जोन और सैंतीस सेक्टरों में बांटकर पुलिस बल की तैनाती भी की है। उत्तराखंड में ठंड बढ़ गई है। वहीं प्रदेश के मैदानी इलाकों में आज और कल घना कोहरा छाया रहेगा। इसको देखते हुए मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है। इसके अलावा विभाग ने बताया कि मैदानी इलाकों में अधिकतम तापमान में 4 से 6 डिग्री तक की कमी आ सकती है। इससे ठंड में इजाफे को देखते हुए लोगों को सर्दी से बचने की सलाह भी दी गई है। तो वहीं हरिद्वार, उधम सिंह नगर के अधिकांश और नैनीताल व पौड़ी में मैदानों में बहुत घना कोहरा छाने की संभावना जताई जा रही है। अपना उत्तराखंड में आज बस इतना ही। बाकी खबरों के लिए जुड़े रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।